मैं कंचन भारद्वाज स्वागत करती हूँ आपका Jeevan Kosh में। दोस्तों, वैसे तो अल्कोहल पीना हमारी सेहत के लिए अच्छा नहीं माना जाता, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि अल्कोहल में ही गिनी जाने वाली रेड वाइन के कई सारे ऐसे फायदे हैं जो आपको हैरत में डाल सकते हैं। और ये हम नहीं कह रहे, बल्कि कई सारी ऐसी रिसर्च में पता चला है कि अगर आप लिमिट में सही तरीके से और सही समय पर रेड वाइन का सेवन करते हैं तो वो आपकी सेहत के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, लेकिन सप्लीमेंट के तौर पर सिर्फ सीमित मात्रा में ही लेने पर। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि रेड वाइन के क्या फ़ायदे हैं और लिमिट से ज़्यादा सेवन करने पर क्या नुकसान हो सकते हैं। रेड वाइन में iron, magnesium, vitamin B six और विटामिन सी की भरपूर मात्रा पाई जाती है। इसमें कई एक्टिव एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं हार्ट और कोलेस्ट्रॉल के लिए। कोलेस्ट्रॉल की समस्या और दिल की बीमारी का खतरा किसी को भी हो सकता है। ऐसे में वक्त रहते इस पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। आपको ये जानकर हैरानी हो सकती है कि रेड वाइन हार्ट को हेल्दी रखने में सहायक हो सकता है। एक रिसर्च में ये पाया गया है कि रेड वाइन में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। ये हमारे एंटीऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम कर धमनियों में ब्लॉकेज की समस्या को कम कर सकती है। लेकिन ध्यान रहे, अगर कोई शराब का सेवन नहीं करता है या किसी को गंभीर हृदय संबंधी परेशानी है तो पहली बार रेड वाइन का सेवन करने से पहले डॉक्टरी सलाह अवश्य लें। डायबिटीज़ के लिए भी रेड वाइन फ़ायदेमंद हो सकती है। इसकी पुष्टि करने के लिए रेड वाइन पीने वालों और ना पीने वालों लोगों पर रिसर्च किया गया है, जिसमें सीमित मात्रा में रेड वाइन पीने वालों में ग्लूकोज का लेवल कम होता देखा गया है। अगर बात करें रेड वाइन बेनिफिट्स की लीवर के लिए, तो एक रिसर्च में इस बात की पुष्टि की गई है कि डॉक्टर की सलाह पर कम या संतुलित मात्रा में रेड वाइन का सेवन लीवर के लिए लाभकारी हो सकता है। ऐसा रेड वाइन में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट प्रभाव के कारण हो सकता है। साथ ही ये भी ध्यान रहे कि इसका अधिक सेवन लीवर की क्षति का कारण भी बन सकता है। इसीलिए बेहतर है कि एक बार डॉक्टर से ज़रूर पूछें कि इसकी रोज़ाना कितनी मात्रा लेना सही होगा। एक रिसर्च के अनुसार कम मात्रा में रेड वाइन का सेवन डिप्रेशन को कम कर सकता है, लेकिन इसका ज़रूरत से ज़्यादा सेवन डिप्रेशन के खतरे को बढ़ा भी सकता है। अक्सर पढ़ने में यही आता है कि शराब का सेवन कैंसर के खतरे को बढ़ाता है। ऐसे में रेड वाइन के सेवन से कैंसर से बचाव चौंकाने वाली बात हो सकती है। लेकिन एक रिपोर्ट के अनुसार रेड वाइन में क्योंकि रेस्वेराट्रॉल होता है जो पेनक्रियाटिक कैंसर कोशिकाओं को नष्ट कर सकता है और कैंसर का खतरा कम हो सकता है। लेकिन ध्यान रहे कि ये पेनक्रियाटिक कैंसर का इलाज नहीं है। वहीं जानवरों पर की गई एक जांच के अनुसार रेड वाइन एसोफेगल कैंसर से बचाव कर सकता है। इसके पीछे मुख्य कारण ये है कि रेड वाइन में मौजूद लिग्निन हो सकते हैं। इसके अलावा रेड वाइन में मौजूद फ्लेवोनॉइड गैस्ट्रिक कैंसर के जोखिम को कम भी कर सकते हैं।
अगर आंखों के लिए रेड वाइन पीने के फायदे के बारे में बात करें तो ये आंखों के लिए भी लाभकारी हो सकता है। एक साइंटिफिक रिसर्च में ये पाया गया है कि रेड वाइन में मौजूद खास तत्व रेवेसेट्रॉल शरीर में ग्लूटाथियोन यानी एक तरह के एंटीऑक्सीडेंट के स्तर को बढ़ाकर दृष्टि संबंधी समस्याओं के जोखिम को कम कर सकता है। आपको बता दें, इसके अलावा ये डायबिटीज़ में होने वाली दृष्टि संबंधी परेशानियों से भी बचाव कर सकता है। ये रिसर्च अभी जानवरों पर किए गए हैं, इसलिए आंखों के संबंध में रेड वाइन इंसानों के लिए कितनी प्रभावकारी है, इस पर अभी और रिसर्च की ज़रूरत है। नींद न आना भी एक बड़ी समस्या है, जिसका असर शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। ऐसे में अच्छी नींद के लिए रेड वाइन लाभकारी बताई जा सकती है। वाइन अंगूरों से बनाई जाती है और अंगूरों में मेलाटोनिन होता है। ये हार्मोन नींद में सुधार का काम कर सकता है। रेड वाइन सिर्फ स्वास्थ्य के लिए ही नहीं बल्कि त्वचा के लिए भी लाभकारी हो सकती है। रेड वाइन में मौजूद रेस्वेराट्रॉल स्किन को धूप की हानिकारक किरणों के प्रभाव से बचा सकता है। इससे समय से पहले त्वचा पर एजिंग के प्रभाव से बचने में मदद मिल सकती है। साथ ही इसमें मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीऑक्सीडेंट गुण त्वचा के लिए लाभकारी हो सकते हैं। इतना ही नहीं, रेस्वेराट्रॉल स्किन कैंसर से भी बचाव में मददगार हो सकता है। ध्यान रहे, गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाएं वाइन का सेवन ना करें। अल्कोहल के सेवन से गर्भ में पल रहे शिशु को कई तरह के स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। इसमें फीटल अल्कोहल सिंड्रोम शामिल है। इससे शिशु का मानसिक और शारीरिक विकास पर प्रभाव पड़ सकता है। तो आज हमने आपको इस वीडियो में बताया कि रेड वाइन हमारे शरीर के लिए कैसे फ़ायदेमंद है और रेड वाइन का ज़्यादा सेवन हमारे शरीर को कैसे नुकसान पहुंचा सकता है। ऐसे ही कई अन्य जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।